हद हो गई इस उमर विच एही कारनामा करना बाकी रह गया सी, शरम नाम दी कोई चीज बची ही नहीं, हुण मैं अपना चहरा बाहर की में दिखाऊंगा, सड़े रिस्तेदार क्या गहनगे, मेरे दफ्तर दे दोस्त क्या सोचनगे, इक पल विच ही सड़ी इज़त दा कचरा क दिल विच नफरत आते, चहरे पर गुसा लई, अकाश जोर जोर नाल चीक रहा सी, आओ तो हन्नू दस दे हां की आखिर मामला क्या है, आखिर एह जा क्या हो गया सी, जो अकाश इनना पड़क रहा सी, दरसल सूमन जी आते, राम परकाश जी, जो की अकाश दे माता पिता हन ओना दा एक होर बच्चा इस दुनिया विच आउन वाला है, अते इस गल नू सुनने दे बाद तो ही, अकाश दा गुसा सत्मे आसमान पर है, अकाश अते सुनीता दे व्यानू हुने दो मीन ने होय सी, जद अकाश ने अपनी पतनी सुनीता नू इखबर दित्ती, ता गु अकाश दा श्रीर काम रहा सी, पर सुनीता दी समझ विच नहीं आ रहा सी, कि इस विच नराज होने वाली क्या गल है, पर अपने पती दे गुसे दे सामने ओ कुझ ना बोल सकी, सुनीता चुपचाप अकाश दी गला सुन्दी जा रही सी, परंतु उस दे मन विच एक परश सुनीता दा पती अकाश हुने मतर चोवी साल दा है, उस तो छोटी सुनीता दी ननद है शीतल, सुनीता दे सास सोरे दा विच बहुत ही कट उमर विच हो गया सी, आते उस दी सास दी उमर वी जादा नहीं सी, सुनीता हुन तक इस समझने विच आसमर्थ सी, कि उस दा पती क इस गालनू लेके इनना नराज है। पसांद कर दी सी। परंतु अज अपने पती दे मुह तो ऐसी गलना सुनना उसनू बिल्कुल चंगा नहीं लग रहा सी। आश्टर दे अहुद्दे पर काम कर दे हन। उना दा उस दे नाल इनना लगाव हो गया सी। पर उना दे बच्चे बुलावने दे बावजूद उना दी गल तक सुनने नहीं आ रहे। आम दिना विच ता सुनीता अपनी सास अते नांदशीतल दे नाल मिल के नाश्टा बनाया कर दी सी। अते अकाश दे दफ्तर तों मुडने दे बाद सारे लोक हाल विच बैठ के खाना खान दे अते गला कर दे। पर अज सब कुझ बेका बुसी सथीती नू संबालने दे उदेश नाल जद सुनीता अपने पती दे कोल गई अते कहन लगी सुनो पिता जी ने तों नू बलाया सी। क्या तुसी पूल गई हो। सुनीता दी गल सुन के अकाश दा चहरा गुसे नाल लाल हो गया। आते गुसे विच बोल लिया। मैंनू किसी नाल कोई गल नहीं करनी है। आते तु मेरी पतनी है। जो मैं कहूंगा तु उह करेंगी। बहुत ज्यादा दिमाग चलाने दी ज जरूरत नहीं है। सुनीता हैरान सी कीजेकर उह काश दी पतनी है ता सस ससुर दी तरफ तों क्यों नहीं बोल सक दी। परंतु नमी नमी सी इसलई चुपचाप बैठ गई। जद दरवाज्ये पर दस्तक होई अते सुनीता दे ससुर रामपरकाश जी दी अवाज आई। प पेस्बुक पर व्यस्त सी। सुनीता ने दरवाज्या खुलिया अते ओना नू अंदर आउने नू किया। ता रामपरकाश जी बोले नहीं बेटी होणे नहीं। मैं आते तेरी मा तुसी लोग का नाल कुझ गल करना चाहूं दे हां। हाल वीच आजाओ। एहजा कहके चट के बाकी सारे लोग हाल वीच पहुंच चुके सी। सुनीता ने उसनों काफी वार बुलावने दी कोशिश की ती। परंतु उसने दरवाज्या नहीं खोलिया। आते सिर्फ इनना ही कहा की पलीज मैंनू परिशान ना करो। मैं इकला रहना चाहूं दी हां। हाल वीच राम परकाश जी अपनी पतनी दे नाल सीर चुकाए बैठे सी। सामने अकाश बैठा सी। आते सुनीता उसने कोल ही जाके खडी हो गई। सास दा चहरा देख्या ता उसनों बहुत तकलीफ होई। इक ही दिन विच उना दा सुन्दर चहरा मुर्जा गया सी। अखां दे हे काले के रे पै गए सी। शायद बहुत रोई सी। आज वो पूरा दिन कमरे तो बाहर नहीं निकली सी। उना दी हालत देखके सुनीता नूवी रोना आ रहा सी। जदी अकाश ने कठोर आवाज विच केहा क्या कहना सी तो हनू जल्दी कहो मेनू काम है। अकाश ने कदी आ नूव संबाल दे होए होळी नाल कِّहा। तूसी लोक ता सब कुछ जान दे ही हो। अकाश गुस्से विच बोल लिया, जी हां जान दे हां। थाल्दी होन ते नूव इस बारे विच या कहना है। असी तो हनु क्या कह सकते हां। पिता जी, तूसी कुछ कहने योग छड्द आपने पती दी गल सुन के सुनीता कदी उस दी तरफ देख दी ता कदी अपने सस सोरे दी तरफ मनों उसनू अपने करना पर विश्वाश नहीं हो रहा सी जदी राम परकाश जी बोले क्या सदे कारन तुसी लोका नो बाहर निकलने विच शरम आ रही है जदी काश ने उच्ची वाज विच कहना शुरू किता होर नहीं ता क्या मेरे अपने दोस्त हन शीतल दी सेलिया हन सुनीता दे माइक के वाले हन ओ सारे लोक क्या कहनगे सोच के ही शरम दे कारण मेरा सीरचु का जा रहा है पुत नो इस तरह गल कर दे देख सुमन जी दी अखा तो हंजू वेन लगगे सुनीता ने चाट नल ओना नो अपने गले लगा लिया उसनो पहुत तकलीफ हो रही सी परंतु काश बोलदा ही गया इस सब कारण में करने दे बाद हून तुसी लोक हाल विच असी सब नो बुला के सबा बेठा रहे हो पर पीता जी मैं सिरफ इनना ही कहना चाऊंदा हां की हून मेरा तुसी लोक का नल कोई लेना देना नहीं है हून मैं सिरफ अपने तरिके नल जी होंगा अते तुसी अपने तरिके नल शीतल क्या करेगी ओ खुद जाने रामपरकाश जी दी अखां गुस्से नल लाल हो गई अते उद्दर सुमन जी दी अखां दी हंजुआ दी तारा रूकन ही नहीं रही सी जदी रामपरकाश जी बोले मतलब इही की तू कर दीरसोई वंड़ना चाहूंदा है अकाश सोफे तो उठ खड़ा होया अते बोलिया मैं मिन्नू इना ओरता वली गल्ला विच कोई दिल्चस्पी नहीं है परन्तु मैं तो हड्डे नाल होन कोई रिष्टा नहीं रखना चाहूंदा ना ही तो हड्डे नाल रहना चाहूंदा हाँ जद राम परकाश जी अपने हंजू पोंचदे होये बोले ता ठीक है जेकर तो सड्डे नाल नहीं रहना चाहूंदा ता मैं अते तेरी मां अपने पिंडवाले मकान विच चले जान दे हाँ इनना एहसान करने दी कोई जरूरत नहीं है पहला ही तुसी बहुत बदनामी करा चुके हो ये कह के अकाश अपने कमरे विच वापिस चला गया दुझे पासे हाल विच बैठे दोवे माता पिता अपने बच्चया दा वेहवार देख दे होये अपराद बोद नाल गरस्त इसदे बाद काफी दिन बीत गये परंतु कार विच पहला जैसी रोणक नहीं सी अकाश अते शीतल दोवे पाई पैन अपने माता पिता नाल गल नहीं कर दे सी सिरफ अपने कमरे दक सीमित रहन दे सी जेकर किसी कारण नाल उना दा अमना समना हो वी जान दा ता हुँ दोव अपने माता पिता नू ही गुस्से अते नफरत परी निगा नाल देख दे ऐसी सतीती विच जेकर कोई उना दी हालत नू समझ पा रहा सी ता हुँ सिरफ उना दी नू सुनीता ही सी जो उना दा ख्याल रखने दी पूरी कोशिश कर दी उना दे नाल हाल चाल वंड दी अपन परंतु सुनीता ने महसूस किता कि उस दी सास हुन पहला जैसी चूस्त नहीं रही सी सुनीता आते रांपरकाश जी उना नू खुश रखने दी कोशिश कर दे परंतु ज्यादा सफल नहीं हो पाऊंदे अकाश नू इह बिल्कुल पसांद नहीं सी कि सुनीता उस दे माता पिता दे लई कुझ करे इस लई उस दे रहंदे होये उचा के वी उना दे कोल नहीं जा सकती सी समय बीत दे बीत दे सात महींने हो चुक्के सी इक दिन अचानक सुमन जी दी सेहत बिगडन लगी पैरा विच सुजन आ गई सी कुझ खावी नहीं पा रही सी उल्टिया होने दे कारण श्रीर इनना कमजोर हो गया की तुर फिर नहीं सकती सी रांपरकास जी नू अपनी पतनी दी बहुत चिंता सी इसलई उह बिना ठक्के उना दी सेवा विच लगे रहंदे कदी अपनी पतनी दे पैर दबाउंदे कदी उना नू अपने हत्ता नाल खौंदे उल्ट सुनीता हरान रह गई परंतु इनना सब कुझ हो जाने दे बावजूद अकाश अते उसदी पैन शीतल दा दिल बिलकुल ना पिंगलिया इक दिन सुनीता दे कोल उसदी मादा फोन आया अते बोली की कुझ दिना दे लई जवाई जी दे नाल सड़े इथे रहने दे लई आ सुनीता ने बड़ी हरानी नाल किया एक इही क्या कह रही हो माँ अपनी सास नू ऐसी हालत विच छट के की में आ सकती हां सुनीता तेरा दिमाग ता खराब नहीं हो गया होन तु अपनी सास दी सेवा करेंगी अते उसदे बाद उसदा बच्चा वी पालेंगी तेरा अपना परिवार है उसदे बाद विच ता कुछ सोच परंतु मा तुसी ही मेंनू हमेशा समझाया है कि मेरा सुसराल ही हुन मेरा परिवार है ता फिर अज ऐसी गल्ला क्यूं मेंनू सिर्फ इनना पता है कि अज मेरी सास नू मेरी जरूरत है ता मैं उना दे नाल खड़ी रहूंग इनना कहके सुनीता ने मा दी कोई होर गल सुने बिना फोन रख दिता अक्सर आसपडोस वाले उना लोका दा हसी मजाक बनाया कर दे सी इक दिन नाल वाली अंटी ने सुनीता नू देख दे होए किया इक गल ता दसो नू क्या तेरी सास दा पैर पारी है जदी सुनीता ने अपने आपनों शांत कर दे होए किया सही सुनिया है तुसी अंटी इस उमर वीच इस अब कारना में कहन दे होए अंटी हसन लगी ता सुनीता ने उना दी तरफ देगदे होए मुस्कराउंदे होए किया एक गल्ल दसो इस उमर वीच पती दा प्यार किन्नी पत्निया नू मिलदा है फिर मेरी सासता इस मामले वीच बड़ी खुश किसमत होई ऐसा कहन दे होए सुनीता जान लगी ता पिछे दो अवाज आई लागदा है सास दे प्यार दा रांग कुझ जादा ही चड़ गया है तेरे पर जदी उना दे कोल खड़ी एक होर ओरत ने वी किया इद दिन देखने ही बाकी रह गए सी सुनीता नू उना दी गल्ला सुन के गुसा चड़या परंतु किसी गल्ल दा जवाब ना दिन दे होए कार परतना ही बैतर समझया आज बहुत तेज बरसात हो रही सी ता सुनीता ने सोच्या की इस बरसात विच गर्मा गरम छोले पुडी सार्यानू चंगे लगणगे खास तोर पर उस्दी सास अते उस्दे पती अकाश दे ओहो फेवरेट सी आज सुनीता ठान चुक्की सी की ओ परिवार दे सारे मेंबरानू इक साथ खाने दे मेज पर बिठा के खाना परोस्येगी आज अकाश ते शीतलनू वी सकती दिखा के उनानू अपने माता पिता दे कोल बिठाएगी हुने इस सब सोच के थोड़ी जही मुस्कराट उस्दे चेहरे पर आई ही सी की अचानक रांपरकाश जी कमरे विच आए अते बोले बेटी सादे कमरे विच आउना ता लगदा है तेरी मा दी तबेत ठीक नहीं है मानू क्या होया पिता जी कहन दे होये सुनीता डरी सहमी उना दे कमरे दी तरफ पजी देख्या था उस दी सास बिस्तर पर पई होई दर्द नाल चीग रही सी अते जोर जोर नाल पगवान दा नाम लेंदी जा रही सी ओ पसीने नाल पीज चुकी सी डर दे मारे सुनीता दे हाथ पैर कमबन लगे उसनू समझ नहीं आ रहा सी की क्या करे क्यूकी इस मामले विच उसनू कोई अनुपव नहीं सी तोड के सासदा हाथ फड़या अते बोली क्या बहुत तकलीफ हो रही है मा असी तो अनू कुझ नहीं होन दे वांगे असी होने तो हनू हस्पताल लेके जान दे हां तुसी बस पगवान नू याद करो बेटा होने दे होने अकाश नू फोन करो ओ दफ्तर दी गड़ी नाल जल्दी आ जावेगा राम परकाश जी ने सुनीता नू किया ता सुनीता ने तुरंत फोन चुक के अकाश नू फोन लगाया बेल जान दी रही परंतु अकाश ने फोन नहीं चुक किया ना जाने किन्नी वार उसने फोन लगाया पर दूसरी तरफ तो कोई जवाब नहीं मिल रहा सी कबरा के सुनीता ने शीतल दे कमरे दा दरवाज्या खड़काया शीतल जल्दी आओ मा दी हालत बिगड गई है इगल सुन के शीतल बहुत डर गई आते पुछ्या क्या होया पाबी प्रंतु सुनीता कर कबराहट विच कुछ बोल ही नहीं पा रही सी बस इनना ही कह पाई की मा दी तबेयत खराब है तेरे पाई नू फोन किता था चूक नहीं रहे इगल सुन दे ही शीतल अपनी मा दे कमरे दी तरफ दोड़ी देख्या था पीता जी उना दे पैरा दे तलवे दी मालिश कर रहे सी अते सुनीता नू देख दे ही बोले अकाश ने क्या कहा बेटी क्या हूँ आ रहे है नहीं पिता जी उन फोन नहीं चूक रहे जदी राम परकाश जी बिना कुझ कहे जल्दी नाल अपना कुड़ता पहन के बाहर निकल गए किते जा रहे हो पिता जी सुनीता ने पुछया ता ओ बोले आटो रिक्षा लबन जान दा हां तू इत्थे ही अपनी मादा ख्याल रख पर पिता जी बाहर ता तेज बारिश है पर बेटी मेरे कोल कोई होर चारा नहीं है ऐसा कहन दे होए उना ने अपनी गिल्ली अक्खा पुंजी आते तेजी नाल बाहर निकल गए दुझे पास से सुनीता आते शीतल मादा ख्याल रखन लगे सुनीता ने देख्या की उसदी सास जोर जोर नाल काम रही सी जदी कोल बैठी शीतल रोन लगी सुनीता ने उसदे सिर पर प्यार परा हाथ रख्या ता उसने उसनों तुरंत गले नाल लगा लेया अधे फूट फूट के रोन लगी पाप भी मैं अपनी मादे नाल बहुत गल्ट वेहवार कीता परन्तु आज मैंनू उना दी इह हालत देख के खुद तों ही किन हो रही है मादी इस हालत दी जिमेवार सिरफ मैं हा पाप भी क्या हूँ सानू माफ कर देनगी दसो ना ओ पहला दी तरा तंदरुस्त ता हो जानगी ना जदी सुनीता बोली पगवान साब ठीक करनगे तू सिरफ उना नू पराथना कर की ओ मानू जल्दी तंदरुस्त कर देन इस समय सुमन जी ने शीतल नू अपने कोल बुलाया शीतल इक बच्चे दी तरा उना दे कोल अपना सिर रख के रोन लगी सुमन जी ने इस हालत विच वी उस दे सिर पर हात रख के थपत पाया दुझे पासे सुनीता अपने पती नू फिर तो फोन करन लगी परंतु फोन स्विच आफ आ रहा सी जदी सुनीता नू त्यान आया कि उस दा पेके कर उस दे ससरालतों जादा दूर नहीं सी उसने तुरंत अपने पेके विच फोन किता माँ पाई किते है मेरी सास दी हालत बहुत खराब है तुसी पाई नू उस दी गड़ी दे नाल तुरंत पेज दो हस्पताल लेके जाना है इगल सुन के उस दी माँ वी कुझ बेचैन हो गई फिर किया पर तेरा पाई ता आज स्वेरे ही अपनी गड़ी तों शेहर दे बाहर गया है सुनीता दी इही उमीद भी खतम हो गई उतरंत अपनी सास दे कौल दोड़ी जदी शीतल बोली पाभी माँ दी हालत विगड़ी जा रही है दास मिंट विच्ची ही राम परकाज जी वापिस परते अते आउंदे ही किहा क्या अकाश वापिस आगया है इस सुन्दे ही सुनीता ने अपना सिर चुका लेया नहीं पिता जी उना दा फोन स्विच्च आफ है सुनीता बेटी मैं आटो लेके आया हां तुसी लोग अपनी मानों सहारा दिन्दे होए सडक तक लेके आओ सारे लोग सुन्मन जी नू जीमेती में आटो तक लेके गए राम परकाश जी आटो ड्राइवर दे कोल बैठे सी अते हुँ तिन्नों आटो विच पिछे बैठे सी राम परकाश जी वार वार मुड मुड के सुन्मन जी दी तरफ देख रहे सी उद्धर बारिश वी तेज होन लगी अज ना जाने क्यों उना नू छोटा जिहा रास्ता वी इनना लंबा क्यों लग रहा सी करीब बी मिन्ट दे बाद जद हस्पताल पहुंचे ता उना नू तुरंत एमेरजेंसी विपाग विच दाखल करवाया गया सुनीता ने अपने सोरे नू चिंतित देख दे होए उना दा हात फड़ के कुरसी पर बिठाया उद्धर शीतल अपने पिता दे गले लग के रोन लगी करीब अधे कंटे बाद डाक्टर ने उना नू दस्या कि जल्दी तो जल्दी सुमन जी दा अपरेशन करना होएगा जेकर तुरंत फैंसला नहीं लेया गिया ता जान नू भी खत्रा हो सकदा है इस उन के राम परकाश जी खमोश कुरसी पर बैठे ही रहे गए जदी सुनीता ने उना नू संभाल दे होए किया पीता जी तुसी हिम्मत रखो मैंनू पूरा विश्वाश है कि सब कुझ ठीक होवेगा जदी राम परकाश जी ने अपने हंजू पूंचे आते उठ खड़े होए ठीक ठीक है डाक्टर साहिब तो अनू जो सही लगगे उख करो बज मेरी पतनी दी जान बचा लवो डाक्टर ने सिर्फ इना ही किया बच्चा समय तो पहला है अते सतीती ना जुक है इसलए असी हुने कुझ नहीं कह सक दे परंतु असी अपनी तरफ तो पूरी कोशिश करांगे राम परकाच जी चुपचाप इगल सुन्दे रहे सुनीता अपने ससुर जी नू लेके काउंटर पर गई अते सारी फर्मेल्टी पूरी करन लगी कर तो तुरने तो पहला उसने अपने पर्स विच कुझ पैसे वी चुक ले सी जो इथे काम आ गए इदे के राम परकाच जी ने उस दे सीर पर हात रख्या अते बोले बेटी तेरा मेरे पर इनना कर्ज है जिसनू मैं कदी चुका नहीं सकदा जदी सुनीता बोली पीता जी तुसी मेनू बेटी वी कहन दे हो अते दूसरी तरफ अपने आपनू मेरा कर्जदार कह के मेननू बेगाना वी कर रहे हो बस तुसी अपना हत मेरे सिर पर रखो सान नू होर कुझ नहीं चाहिदा इस उनके राम परकाच जी दी अखा तो हंजुआ दी दो बुंदा उना दे गले पर डिग आई अपरेशन चाल रहा सी अते सारे इंतजार विच बाहर बैठे सी अकाश नू फिर तो फोन लगाउने दी कोशिश कीती परंतु उस दा फोन हुने तक स्विच आफ ही सी करीब एक कंटे बाद अपरेशन रूम दा दरवाजा खुले आते डाक्टर बाहर आए वदाई हो तो हनू पुत होया है सुनीता आते शीतल दोना ने हाथ जोड के पगवानू शुकरिया किया पर जदी राम परकाश जी ने डाक्टर तो पुछे आ अरे मेरी पतनी ओ किवे है इगल सुन के डाक्टर चुप रह गए राम परकाश जी डाक्टर दी चुप नाल कबरा आ गए आते बोले कुछ तां बोलो डाक्टर साहिब जदी डाक्टर ने होली नाल किया की उना दी हालत हुने ना जुक है इनना कहे के डाक्टर चला गया राम परकाज जी नो तां जी में काटो तां खून नहीं ओ कामबदियां लगता नाल कुरसी पर ताम नाल आके बैठ गए कुछ देर बाद नवजात बच्चे दी रोने दी आवाज सुन के सुनीता उठ के खड़ी होई जदी नर्स बच्चे नो लेके अपरेशन रूम तो बाहर आई सुनीता ने तुरंत उसनो अपनी गोद विच लेया अते पलपर विच ही बच्चा चुप हो गया छोटे प्यारे हत्ता नाल उसने सुनीता दे दुपटे नो कास के फड़ लेया अते सुनीता उसनो देखके मुस्कराऊन लगी अते शीतल नो बोली क्या तुरं इसनो गोद विच नहीं लवेंगी जदी शीतल ने किया पहला पापा नो दिखाऊ पाबी रांपर कास जी अपने पुत नो देखके देख उठ खड़े होए उसनो बड़े प्यार नाल देख्या अते फिर उसनो गोद विच लेके जोर जोर नाल रोन लगे इस देखके सुनीता आते शीतल वी खुदनो रोने तो रोक ना पाए पर बच्चा अपने पिता दी शरण विच आके चैन दी नीद सोगया सी शाम देवक्त जद अकाश कर पहुंचया तां देख्या कर पर कोई नहीं सी किसी नू ना पाके उस दा दिल अनजाने जहे डार नाल काम बुठया फोन नू चार्ज लगा के ओन की तातां देखके हैरान सी की सुनीता दी दस मिच्ट काल सी जिवें ही फोन लगा के पुच्छन लगा उसी समय उस दे पिता राम परकाश जी दा फोन आया अकाश जो हुने तक अपने पिता जी नाल नराजगी दे कारण गल नहीं कार रहा सी परिशान अते चिंतित हुंदे हुए तुरंत बोलिया हेलो पिता जी किते हो तुसी मा ता ठीक है ना बेटा असी इत्थे हस्पताल वीच हां तेरी मा दी हालत कुछ ठीक नहीं है तु एक काम करो सड़ी अलमारी दे लोकर वीच तेरी मा दी सारी रिपोर्ट्स रखियान तु उना रिपोर्ट्स नू लेके जल्दी नाल इत्थे पहुंच पिता जी तुसी चिंता ना करो मैं तुरंत पहुंच दा हां अकाश ने जल्द बज्जी वीच मा पिता जी दी अलमारी खोल के लोकर दा ताला खोल लिया पर लोकर वीच बहुत सारे कागज पहे सी उसनू समझ नहीं आ रहा सी कबराहट वीच मा दी रिपोर्ट लबदे-लबदे सारे कागज जमीन पर खिलर गए जदी अकाश दी नजर एक कागज पर पही जो शायद उस दी मा दी डाइरी दा एक पन्ना सी अकाश ने उतसुकता वश उस कागज नो चुक्या उस पर जो कुछ लिख्या सी उसनू पढ़के तां अकाश दी तांजी में जान ही निकलन लगी पन्ने पर लिख्या सी कमला सा देख कर दे मेंबर दी तरा सी ना जाने उस दी किसमत विच ही इनने दुख क्यों लिखे सी मा बापता उस दे पहला तो ही नहीं सी कुजी महिन्ने पहला ही उस दे पती दी वी मोद हो गई अते आज उस खुद वी कैंसर दी बिमारी तो जांग हार गई पर जाने तो पहला अपने तिन महिन्ने दे छोटे जहे पूत नू सा दी गोद विच पा के चली गई कि मैं पूल साक दी हां उस दे उँ आखरी शब्द मालकिन आज तक तुसी मेरे पर बड़े एहसान की तेहन अज बस एक होर एहसान कर दो मेरे पर अपना बच्चा अकाश मैं तो हड़े हवाले करके जा रही हां इस दा ख्याल रखना पगवान तो हड़ा पला करे मैं वी उसनू वचन दित्ता सी की असी उसदे बच्चे नू असी अपना बच्चा समझ के पालांगे अते उसनू ए पता तक नहीं लगण देवांगे की असी उसदे माँ बाप नहीं हां उस कागज नू पढ़के अकाश पसीने नल तरबतत हो गया अते तामनल जमीन पर बैठ गया जीना माँ बाप नू आज तक मैं इन्नी गल्ला सुनांदा आया सी दरसल उदों में ता मेरे माँ बाप सी ही नहीं परन्तु फिर वी उना ने इस गल्ल दा एहसास तक होने नहीं दिता सी में नू इस सोच सोच के अकाश दीता जीमें जान ही निकली जा रही सी पर फिर उसनू अचानक माँ दी हालत आते सतीती दी गंबीरता दा अंदाज्या होया ता खुद नू संबाल दे होये जल्दी नाल रिपोर्ट लब के हस्पताल दे लई निकला जी में ही ओ हस्पताल पहुंचिया था देख्या की सारे डक्टर्स दी टीम उस दी मादा इलाज करने विच जूटी होई सी राम परकाश जी कबराए होई उस दी तरफ दोड़दे होई आये आते उस दे गले लग के रोण लगे उसने पिता जी दे हंजू पुंजे उसी समय अकाश ने देख्या की एक नर्स दोड़दी होई आ रही है उस दा दिल कबराउन लगा आते कंबदी अवाज विच पुछया सिश्टर क्या होया मा दी हालत ता ठीक है ना जी देखो शरीर विच खून दी बहुत ज्यादा कमी होने दे कारन पेशेंट दी हालत होन ना जुक है उना नू चड़ाउने दे लई तुरंत ओ बलड सकरातमक खून दी लोड है आते हस्पिताल विच उस दा श्टाक ख़तम हो चुका है उसी समय अकाश बोलिया ता फिर परेशानी क्या है मेरा वी बलड ग्रूप ओ सकरातमक है तुसी जल्दी नल मेरा बलड लेक उना नू चड़ाउने दा इंतजाम करो जद काश बलड डोनेट करके कैबिन तो बाहर आया ता सुनीता दे हात विच नवजात नू देखके उस दा दिल तरस नाल पार आया जदी सुनीता ने किया क्या इसनू चुकोगे नहीं उसने छोटे बच्चे नू अपने हात विच चुक्या अते हंजू परी अक्खा नाल उसनू देखन लगा कुज समे उसनू इवें ही देखदा रहा थोड़ी देर बाद जद उना नू सुमन जी नाल मिलने दी इजाजत मिली ता सुनीता अते अकाश मा दे नाल मिलने दे लई गए छोटा बच्चा अकाश दे हतां पर अकाश अपनी मा नू देखदे ही फुट फुट के रोपया अते पश्तावे परे लहजे विच बोलिया मा में नू माफ कार दवो सुमन जी ने बड़े प्यार नाल किया बेफकूफ लड़के रोणा मैं ते नू हमेशा हस्दे होए देखना चाउं दी हां फिर इशारे नाल अकाश अते सुनीता नू अपने कोल बुलाया अते उना दे सिर पर हात रख के आशिरवाद दिता फिर छोटे बच्चे नू चुम्या अते अकाश नू बोली मेरी वजा नाल तू अपना सनमान खोया है तेरा गुस्सा मेरे पर है पर यह मासूम बच्चा तेरा अपना ही है इसदा कदी निरादर ना करना मैं इसनू तेरे कोल छट के जा रही है इसदा त्यान रखना ला परवाही ना करना नहीं ता मिनू शांती नहीं मिलेगी मा दी इगल सुन के अकाश दा सीना काम उठेया सुनीता मा इक क्या कह रही है उसनू छट के किते जा मा इस बच्चे दा मैं अपनी जान तो वी ज्यादा ख्याल रखांगा तुसी चिंता ना करो उन यी तो अड़ा नहीं मेरा बेटा है पर तुसी सन नु छड़ के जाने दी गल नहीं करोगी समझी तुसी उद्धर बाहर कुर्सी पर बैठे राम परकाज जी खुद नु लाचार महसूस कर रहे सी अते शीतल उना नु सहारा दे रही सी की जदी अकाश पागला दी तरा कैबिन तो दोड़दा होया बाहर दी तरफ पज्या राम परकाज जी ने उसनु पिछे तो पुक गए डाक्टर ने सुमन जी नु चेक किता अते एक गैरा साल लेंदे होय किया की सुमन जी हुन इस दुनिया विच नहीं रही अकाश अपनी मादे कोल फर्ष पर गोड़्यां पर बैठ गया अपनी मादे दोवे पेरा नु हत्ता नाल फड़ के चुमन लगा अते चीक्या म मैं नु माफ कर दो मैं तो नु फिर कदी दुख नहीं पहुचाऊंगा तुसी इस तरह सा नु छट के ना जाओ मा किनी अजीब गल है ना जद कोई सदे न बेयंत प्यार करदा है ता असी उस दे प्यार नु समझ नहीं पाउंदे उस दा निरादर करदे हां पर जद ओई स अक्षिसा डे तो दूर चला जन्दा है जद असी उस दे प्यार दी गहराई नु समझ पाउंदे हां अन्त विच सुमन जी मोत तो जरूर हार गई पर उना दा प्यार जित गया श्टोरी की में लगी लाइक कमेंट करके जरूर दस्यों जी ता नवाजी